Hello dear students, welcome to the YouTube channel Deft Education once again. तो एक बार फिर से आपका स्वागत है इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर। आज के वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं neet 2022 जम्मू एंड कश्मीर के अंदर allcategories का expected cutoff क्या रहेगा। देखिए, इससे पहले भी मैंने cutoff पर एक वीडियो अपलोड किया था, लेकिन उस वीडियो में मैंने ये फैक्टर लिया था दैट दो नए मेडिकल कॉलेजेस ओपन होंगे और हो सकता है कि 15% ऑल इंडिया कोटा हो या ना हो, वो उस समय क्लियर नहीं था। और दो नए मेडिकल कॉलेजेस भी हमने लिए थे, जैसा गवर्नमेंट की तरफ से बोला गया था कि इस बार दो नए मेडिकल कॉलेजेस स्टार्ट होंगे। लेकिन एनएमसी की ऑफिशियल लिस्ट जब आई तो उसमें हमने देखा कोई भी नए medical college Jammu and Kashmir के अंदर नहीं था। हालांकि एग्जिस्टिंग कॉलेजेस के अंदर 60 सीट्स को इंक्रीज किया गया है। यही वजह है कि मैं एक नया वीडियो cutoff पर लेकर आ रहा हूं और इस बार expected cutoff जो है मैं आपके साथ शेयर करूंगा। देखिए, 15% ऑल इंडिया कोटा के अंदर पार्टिसिपेशन इस साल 100% मुझे लग रहा है कि होगी, क्योंकि पिछले साल भी प्रपोजल जब भेजा था तो जम्मू एंड कश्मीर ने इसे रिजेक्ट किया था दैट इस बार हम पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, नेक्स्ट ईयर से हम नीट यूजी में पार्टिसिपेट करेंगे ऑल इंडिया कोटा के अंदर। तो जाहिर सी बात है इस बार पार्टिसिपेशन तो होनी है, यानी कि लगभग 150 सीट्स ऑल इंडिया कोटा के अंदर, साथ ही साथ 60 सीट्स जो है वो इंक्रीज भी हुई है, तो ओवरऑल 90 सीट जो है वो हमें डिक्रीज होती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन इसके अलावा इस बार 15% प्राइवेट सीट जो है वो भी इंक्लूड की गई है, 50%। So that is the reason काफी सारे फैक्टर हैं और कुछ फैक्टर ये बता रहे हैं कि cutoff इंक्रीज होगा और कुछ फैक्टर ये बता रहे हैं कि cutoff प्रीवियस ईयर के कंपैरिजन में रहेगा। लेकिन ऑल इंडिया कोटा के अंदर पार्टिसिपेशन होना ये आम बात नहीं है, तो cutoff जो है वो जाहिर सी बात है इंक्रीज होगा। किस रेंज में रहेगा, हर एक कैटेगरी का expected cutoff मैं आपको बता रहा हूं। आपका cutoff अगर इस रेंज में आ रहा है, इससे ऊपर आ रहा है तो आप सेफ होंगे, लेकिन अगर यही आ रहा है तो आपका बॉर्डर लाइन होगा, और अगर इससे भी नीचे है तो आप डेंजर जोन के अंदर हैं, आपको अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर लेनी चाहिए। सबसे पहले कैटेगरी ओपन मेरिट की मैं बात करूं, बॉयज का cutoff 585 इस साल जा सकता है एंड गर्ल्स का 530। इसके बाद आरबीए बॉयज का जो इस बार cutoff जा सकता है 540 एंड गर्ल्स के लिए 490। टाइम ज्यादा वेस्ट ना किए हुए मैं जल्द से जल्द आपको बता रहा हूं। लास्ट पर मैं इसका आपको एक स्क्रीनशॉट भी डाल दूंगा, आप वहां पर भी चेक कर लेंगे। ओएससी बॉयज का cutoff 530 एंड गर्ल्स का 465, एससी बॉयज में 430 एंड गर्ल्स का 410, जेकेपीएम बॉयज का 570, गर्ल्स का 520, पीएसपी बॉयज का, अ, 520 एंड गर्ल्स का 425, एसटी बॉयज का 435 एंड गर्ल्स का 375, एएलसी बॉयज का 430 एंड गर्ल्स का 420 तक, एसपी बॉयज का 500 एंड गर्ल्स का 470 तक, एसटीके बॉयज का 400 एंड गर्ल्स का 450, एसटीएल बॉयज का 290 एंड गर्ल्स का 400 तक ये cutoff जा सकता है। अगर आपका cutoff यही, अगर आपका स्कोर जो है वो इस रेंज से ऊपर है, आप अपने आप को सेफ मान सकते हैं और आपको काउंसलिंग का वेट करना चाहिए। लेकिन इससे अगर आपका स्कोर नीचे जा रहा है तो आप कम पॉइंट अगर नीचे जा रहा है तो आप काउंसलिंग के अंदर भी पार्टिसिपेट करें, साथ ही साथ प्रिपरेशन को भी शुरू कर दें, बिकॉज जितना जल्दी आप प्रिपेयर करेंगे उतना ही आप रेस में आगे रहेंगे। और इसके अलावा मैं आपको बता दूं दैट नीट के अंदर यानी कि जब आपका रिजल्ट आएगा उसके बाद आपको किस तरीके से काउंसलिंग के अंदर पार्टिसिपेट करना है। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स में ये डाउट रहता है। पिछले साल मेरा मेरा भी काफ़ी डाउट था, रिजल्ट के बाद मैं सोच रहा था क्या आगे क्या करना है, कौन से स्टेप्स हमें लेने, पता नहीं होता। अगर आपको भी पता नहीं है, मैं इसी चैनल पर शेयर कर दूंगा, आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को भी प्रेस करें, बिकॉज रिलेटेड अपडेट्स मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। इसके अलावा काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का ये डाउट होता है कि हमारे पास दो कैटेगरीज है, हम कौन सी कैटेगरी चूज करें, उस पर भी मैं वीडियो लाऊंगा। लेकिन अगर आपको डाउट है तो कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर पहुंचे, मैं कोशिश करूंगा कि आपके डाउट को सॉल्व किया जाए। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और ये आपका expected cutoff है, आप इसे हंड्रेड परसेंट श्योर ना लें। अगर आपको लगता है कि आपकी सिलेक्शन होगी तो आप वेट करें काउंसलिंग का, लेकिन इस रेंज से ऊपर अगर आप हैं तो आप अपने आप को सेफ मान सकते हैं, लेकिन अगर आप इस रेंज से नीचे हैं तो आप डेंजर जोन के अंदर हैं। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा और अगर वीडियो पसंद आया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.